hello friend, good morning. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप सभी ठीक होंगे। और जो भी चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें। इधर लग गई हूँ मैं मॉर्निंग के काम से अपना, ये चले गए हैं ड्यूटी और बेटा भी स्कूल। तो सबसे पहले मेरे बर्तन वगैरह पड़े थे उन्हें साफ़ कर रही हूँ। और सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि मैंने जो ड्रेस पहन रखी है, इस ड्रेस पर इतना बवाल मचेगा कि आप पूछिए मत। आ, क्यों कि जो लोग मतलब मेरे ही घर वाले कुछ बताऊँ, लोग रिश्तेदार हों या घर वाले हों, वीडियो देखते हैं, आ, बाहर वाला कोई बाद में बोलेगा, पहले घर वाले ही बोल देते हैं कि कैसे कपड़े पहन रही है, ये है वो है, सारा कुछ दिखाती है। पर मैं क्या करूँ, क्योंकि मैं अपने हस्बैंड को बोलती हूँ कि नहीं पहनूंगी और वीडियो बनाती हूँ मैं, तो उन्होंने बोला है कि साथ मेरे रहना है या उन लोगों के रहना है, बोलने दे, बोल रहे हैं। तो मतलब कोई वो तो नहीं है। और सच में आ, ये मतलब ड्रेस में भी ज़रूर होगा कि मतलब ये दिख रही, कमर दिख रही है कि आगे से गला दिख रहा है कि ये दिख रहा है, बहुत बवाल होगा। पर मैं क्या <laughs> करूँ, तो मैं बस यही बोलने की बोलना चाहती हूँ कि लोग वीडियो देख करके मुझे नहीं बोलेंगे, आपस में इधर उधर बोलेंगे एक दूसरे को, वो उसकी औरत ऐसी कपड़े पहन रही थी, अच्छा नहीं लगता है, सब देखते हैं यूँ, और उधर से मुझे पता चल जाता है। जो अगर जिसको नहीं पसंद है डायरेक्ट मेरे मुंह पे बोल सकते हैं या मेरे हस्बैंड को बोल सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है मेरे हस्बैंड को बोल सकते हैं। आप लोगों को जो मेरी वीडियो देखते हैं ना, कोई घर में या किसी में, तो मेरे हस्बैंड को सोचते होंगे कि ये सीधे हैं, ये नहीं बोलता होगा कि ऐसे कपड़े पहन के वो नहीं पहन। आप उनको एक बार बोल के देखिए कि फिर क्या जवाब मिलेगा आपको कि अपनी औरत को ऐसे कपड़े क्यों पहनाता है, तो उनको बोल के देखिए क्या जवाब मिलेगा। और आ, मेरा ये है कि जो मेरे हस्बैंड बोलते हैं मैं वही करती हूँ। आप लोगों के मतलब सोच से, दूसरों की सोच से मैं ना तो पढ़ाई कर पाई थी, ये शादी जैसे जल्दी हुई थी, और ना कुछ कर पाई थी, क्योंकि मैं घर में रहती थी और गांव में ससुराल है मेरी, तो वहाँ बिल्कुल भी शादी होने के बाद के घर संभालो, बच्चे का पैदा हो गए, बच्चे हो, हो जाने चाहिए और घर संभालो, पढ़ाई का किसी का नाम नहीं था, मेरे हस्बैंड का भी नहीं था। और जब मैं सूट पहनती थी तो मेरे घर किसी ने शिकायत की हस्बैंड से, उन्होंने मना कर दिया तो मैंने बिल्कुल नहीं पहने। अब जो मेरा हस्बैंड बोल रहे हैं मैं वो करती हूँ, मैं किसी की सुनने वाली हूँ नहीं। और मैं बार बार बोलूँगी कि इस ड्रेस पर ज़रूर बवाल मचेगा, तो आप लोग बिल्कुल वीडियो मत देखिए। अगर मेरे को नंगी दिख रही हूँ या कुछ भी दिख रही हूँ तो बिल्कुल मत देखिए मेरी वीडियो, क्योंकि भाई मैं आप लोगों के कहने से, आपका मतलब दिमाग इधर उधर चुगली लगाने से, कोई किसी को बोलेगा, कोई किसी को बोलेगा, तो आपका दिमाग जाएगा उसमें। मैं रुकने वाली तो हूँ नहीं, ना तो मैं किसी का खा रही हूँ जो किसी की सुनूँ, और ना ही आप लेके दे रहे हो मुझे जो मैं उसे पहनूँ।
और जो मेरे हस्बैंड ला के मेरे सच में बता रही हूँ, मैं कपड़े लाती हूँ, मेरे हस्बैंड लेके आते हैं। इस तरह की ड्रेस, शर्ट और हाफ़ पैंट वगैरह जो भी कुछ लाते हैं, मेरे हस्बैंड लाते हैं। देखने से जो आदमी सीधा होता है ना, वो बहुत वो होता है मतलब कोई कंजूसी में नहीं कि ये मत पहन का वो मत पहन, हर तरह से खुली छूट है मेरे हस्बैंड की। और मैं बोलूँ कि पर्दा मतलब मैं पर्दा करती हूँ ससुराल में जाके ये करती हूँ कि कौन बोलता है बिल्कुल भी मत कर, आँखों की शर्म होनी चाहिए। आ, मैं फिर मैं बोलती हूँ कि बाहर वाले लोग देख के बोलेंगे कि ये कर रही है कि वो कर रही पर्दा नहीं कर रही। तो उनका जवाब बस यही रहता है कि साथ मेरे रहना, उन लोगों का नहीं रहना जो उनकी तू सुनेगी किस लिए। और सच में मैं कभी कभी सोच भी लेती हूँ, उन लोगों की सोचती हूँ कि वो लोग ऐसे बोल रहे हैं, वो लोग ऐसे बोल रहे हैं मेरे बारे में कि कपड़े ऐसे पहन रही है कि वो कर रही है, तो मेरे सिर में दर्द होने लगता है। पर मेरे हस्बैंड बोलते हैं क्यों सोचती है किसी की, क्यों वो करती है, तो जैसा खाना है जैसा पीना है हमारी मर्ज़ी है और हमारी ज़िंदगी। सच में मुझे भी लगता है कि ये ज़िंदगी है हमारी, दोबारा से नहीं मिलेगी और कोई पता नहीं है, तो जैसा मन कर रहा है। हाँ मेरा भी मन करता है कि इस तरह के कपड़े पहनूं या इस तरह से ये चीज़ खाऊं या ये चीज़ पहनूं, तो कभी-कभी मुझे लगता है कि हाँ मैं मतलब दूसरों की बात सुनते रहे या करते रहे तो मर के एक दिन चले जाना है और कुछ भी नहीं कर पाना है। तो इसलिए मेरे तो भाई जो मन में आता है, जो मेरे हस्बैंड बोलते हैं वो ला के देती हूँ। अब कुछ भी कहिए आप लोग, कुछ भी मत कहिए। तो बस मैं अपना सुबह का काम निपटा रही थी अपना, और सुबह तो आप लोगों को पता ही है कि कितना काम हो जाता है। तो इस टाइम पे गर्मी में ना इतनी धूल मिट्टी भी जमती है सच में बहुत ज़्यादा। एक दिन में ही दूसरे दिन पूरा दिन घर मेरा बंद रहता है, फिर भी धूल मिट्टी इतनी जमती है कि बहुत ज़्यादा जमती है। तो इधर अभी स्टैंड का है, कपड़े वाला स्टैंड है ना, इसका भी कोई काम नहीं है क्योंकि बारिश वगैरह हो नहीं रही है, तो ये इधर ही रखा है। और देखिए कुछ बर्तन साफ कर दिए, फिर भी डाइनिंग टेबल पर बर्तन अभी रखे हैं, तो ये कपड़ा वगैरह रखा है। मैंने गीला कपड़ा मारा ना अभी डाइनिंग टेबल पर, तो मैं सूखा मारूँगी, तो इसलिए ये रखा है कपड़ा। और सॉरी बेटा नहीं था, बेटा घर में ही था मेरा और स्कूल नहीं गया था उसका, क्योंकि बोर्ड चल रहा है बड़े बच्चों का, तो उसकी छुट्टी रहती है उस दिन, वो नहीं गया। तो ये देखिए मेरा काम हो चुका है मतलब। और इधर ये शाम का टाइम है, तो मैं बना रही हूँ कढ़ी। और कढ़ी मैं बनाती हूँ तो आपको हर बार मतलब कोई ऐसा जाता होगा जब बनाती हूँ तो शेयर नहीं करती, तो बस मैं शेयर कर रही थी आप लोगों के साथ। और आज कुछ अलग तरह से कढ़ी बनाऊँगी, कढ़ी पकौड़ा। तो ये देखिए मैंने दही लिया, दही को अच्छे से फेंट लिया है, उसमें पानी डाल लिया था। और सब्ज़ी खाने का सच में गर्मी बिल्कुल भी मन नहीं करता, ये तो बिल्कुल भी तैयार नहीं है सब्ज़ी खाने के लिए। तो इसमें मैंने हल्दी और नमक डाल लिया है और इसको अच्छे से बॉयल आने दूँगी। इसमें जब तक चलाती हूँ बॉयल नहीं आएगा, तो मेरी कढ़ी में बॉयल आ गया। तो मैं इधर ही कच्ची हींग डाल देती हूँ, क्योंकि कच्ची हींग की खुशबू बहुत अच्छी रहती है। इसमें मिर्च भी डाल देती हूँ, मिर्ची पाउडर।
और इधर देखिए ये पकौड़े बना रही हूँ तो आलू कद्दूकस करके लिए मैंने नमक डाल लिया था और उसके बाद थोड़ी देर रख दिए। तो उसके बाद मैं इसका पानी निचोड़ लिया अच्छे से और इसमें डालनी कटी हुई प्याज और आलू की ये पकौड़ी बनाऊँगी। और ये पकौड़ी दोपहर की सब्ज़ी रखी थी तो बेटा के लिए बना के दे रही हूँ, क्योंकि वो सब्ज़ी बहुत कम खाता है तो पकौड़ी बना दी, आलू की सब्ज़ी थी तो वो ये खा लेगा शाम का टाइम में, जूस वगैरह ले लेगा। और इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर सॉरी मिर्ची पाउडर और नमक। और ये आलू वाली पकौड़ी बनाई ना मैंने कढ़ी के लिए, बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी बनी थी, आप लोग भी चला के देखना। तो इसमें पानी डाल के थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से फेंटूँगी। तो ये देखिए मैंने बैटर तैयार कर लिया है और इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल दे रही हूँ क्योंकि फूल जाएँगी थोड़ी सी अच्छी। और कढ़ी मेरी इधर उबल रही है लगातार, कम से कम आधा पौन घंटा मेरी कढ़ी सिम गैस पे उबलती रहती है। जब उबाल आ जाता है उसके बाद मैं उबालती रहती हूँ, क्योंकि इसमें मलाई नहीं पड़े तब तक कढ़ी अच्छी नहीं लगती। और कढ़ी आप लोग तड़का लगा के जब डालते हो ना, उसमें इतना टेस्ट नहीं आता, जो तड़का ऊपर से डालते हैं उसमें कुछ अलग ही टेस्ट आता है। तो मेरे पकौड़े बन चुके हैं, कढ़ी भी मैंने पलट के रख ली है दूसरे बर्तन में, सॉरी अभी नहीं पलटी शायद। तो इधर मैं थोड़ा सा तेल और दिया है और इसमें अजवाइन, जीरा और मेथी दाना जो भी कुछ है, दो लौंग ली थी मैंने, डाल दी है। और उसके बाद में ये मिर्ची डाल दूँगी, साबुत लाल मिर्ची कढ़ी में। और लहसुन नहीं डाल रही यार, है भी नहीं लहसुन, और मैं बहुत कम खाती हूँ, मुझे लहसुन अच्छा नहीं लगता आजकल, पता नहीं क्यों। हम दोनों ही नहीं खाते, मैं ना हस्बैंड खाते हैं ना ही मैं खाती हूँ। कभी कढ़ी में साग में खा लेते हैं, पर था नहीं तो मैंने सोचा कि कोई नहीं, इस तरह से ही बना देती हूँ इसको। और देखिए प्याज भी डाल दी, वो अच्छे से भुन रही है प्याज, तब तक मैं डाल देती हूँ इसमें कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते भी रेज के डालें, तड़का मेरा तैयार हो गया है ये देखिए। तो इसमें कढ़ी में डाल देती हूँ ऊपर से। और सच में बहुत अच्छी और बहुत ही टेस्टी बनी थी आलू वाली पकौड़ी भी। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसमें उबालूँगी, थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि पकौड़ी बहुत ज़्यादा पियेंगी इसको कढ़ी को, तो थोड़ा सा पानी डालूँगी जब उबाल आ जाएगा अच्छे से, क्योंकि काफ़ी टाइम है अभी और मुझे एक क्लास जाना है, तो इसलिए मैं कढ़ी बना के रख के जा रही हूँ। और फिर साढ़े आठ बजे करीब आती हूँ तो मुझे काफ़ी टाइम हो जाता है। तो ये देखिए दिखाती हूँ अभी कढ़ी, अभी नहीं डालूँगी, देखती हूँ अगर लगेगा इसमें तो डालूँगी, नहीं तो नहीं डालूँगी। तो चलिए फिर वीडियो का इधर ही एंड करते हैं, कल मिलते हैं आप लोगों से एक न्यू वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय। और आप लोग ज़रूर।